Hello friend, welcome to my YouTube channel. आज हम सीखेंगे CorelDRAW में पेन टूल से किसी भी बिटमैप इमेज से कैसे डिज़ाइन बनाया जाता है। पहले हमें फाइल में जाके न्यू पेज लेना है, या आप कंट्रोल एन से भी न्यू पेज ले सकते हो। फिर गाइस यहाँ मैंने एक इमेज ली थी, इसको मैं यहाँ पे पेस्ट कर लूँगा। इससे हम पेन टूल से क्रिएटिव डिज़ाइन करेंगे। पहले इसको लॉक कर लेते हैं हम राइट क्लिक करके। फिर यहाँ से हमने लिया पेन टूल, इसको यहाँ पे हम ड्रॉ करेंगे। तो हमें यहाँ पे अल्ट के साथ क्लिक करना है। कई बार हम गलती कर देते हैं कि हम डायरेक्टली लाइन को और कहीं ड्रॉ करने लग जाते हैं, तो हमें अल्ट के साथ ही लाइन ड्रॉ करना है। यहाँ पे अल्ट के साथ क्लिक करके फिर हम यहाँ पे इसको कर्व करेंगे, यहाँ भी सेम करेंगे। यहाँ पे अल्ट के साथ हमने क्लिक किया। तो गाइज़ ये सबसे अच्छा तरीका होता है, किसी भी इमेज से हमें अगर वेक्टर इमेज में कन्वर्ट करना हो तो आप पेन टूल से उसको पहले ड्रॉ कर लें, डिज़ाइन पूरी तरह से बना लें। तो गाइस देखिए ये हमारा पहला जो था इसको हमने कटिंग कर लिया है, पेन टूल से ड्रॉ कर लिया। फिर हम दोबारा लेंगे पेन टूल, हमें इसको भी ड्रॉ करना है पेन टूल से। तो गाइस ये देखिए ये भी हमारा ऑब्जेक्ट ड्रॉ हो गया है। अब हमें सर्कल जो है इसको हम सर्कल से लेंगे। यहाँ सर्कल सेलेक्ट किया, एक सर्कल यहाँ पर ड्रॉ किया हमने, इसको उठा के यहाँ ले आएंगे। डबल क्लिक करोगे तो राउंड का ऑप्शन होगा, यहाँ से हम राउंड कर देंगे इसको हल्का सा।
इसको हल्का सा ऐसे खींच लेंगे, डबल क्लिक करोगे तब ये ऑप्शन आएगा गाइस आपके पास। फिर उसके बाद हमें जाना गाइस अरेंज में, यहाँ पर कन्वर्ट टू कर्व कर देंगे। फिर लेंगे शेप टूल, या आप जो कन्वर्ट टू कर्व करना है आपको, या आप कंट्रोल क्यू भी कर सकते हो, शॉर्ट की होता है। फिर शेप टूल से जो इसके अलाइनमेंट होगी उसको हम यहाँ पर सेट कर लेंगे। फिर हमें जाना है एडिट पे, इसी को हम कॉपी एंड पेस्ट कर लेंगे, या आप control C and control V से भी कॉपी पेस्ट कर सकते हो। इसको हल्का छोटा कर लेंगे पहले वाले से। फिर यहाँ से लेंगे शेप टूल, इसकी भी जो अलाइनमेंट है इसको ठीक कर लेंगे हम। अभी लेंगे सर्कल दोबारा, शिफ्ट के साथ हमें सर्कल को ड्रॉ करना है। तो उसके बाद हम फिर लेंगे यहाँ पे रेक्टेंगल लेंगे, पेन टूल से नहीं करेंगे हम, रेक्टेंगल से करेंगे। तो रेक्टेंगल लिया यहाँ से हमने, फिर यहाँ शेप टूल लिया, इसको पूरा राउंड कर देंगे एज टू एज। फिर डबल क्लिक करेंगे, इसको हल्का राउंड करके जो इसकी साइज होगा उसको हम थोड़ा एक्स्ट्रा कर लेंगे। जो भी अलाइनमेंट होगी वो सेम होनी चाहिए। फिर ऑल सेलेक्ट करेंगे, इसको उठा के साइड में रख लेंगे और जो इमेज को हमने लॉक किया था राइट क्लिक करके इसको अनलॉक कर लेंगे। तो गाइस इसमें हमें कलर फिल करना है, तो यहाँ से लेंगे हम ग्रेडियंट, यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे हमें लगा पिंक। अगर आपको कलर यहाँ पे और फिर फिल करना हो तो यहाँ पर डबल क्लिक करोगे तो कलर का ऑप्शन आ जाएगा, वो आप कलर फिल कर सकते हो। आपको नहीं करना हो तो डबल क्लिक करोगे वहाँ से वो हट जाएगा। अब इसको हम कर देंगे ब्लैक कलर फिल। फिर हम दोबारा लेंगे यहाँ से ग्रेडियंट, अब हमें सर्कल में डालना है, कलर फिल करना है, तो यहाँ पर क्लिक किया, फिर यहाँ पर क्लिक किया, इसमें हमें सेम करना है, दोबारा लेंगे ग्रेडियंट, इसमें लाइट एंड हल्का सा डार्क रखेंगे हम।
जो सर्कल था इसको कर देंगे वाइट। अब इसमें हम डालेंगे ग्रेडियंट, तो फिर हमने ग्रेडियंट टूल लिया, यहाँ पे रखेंगे हल्का सा जो ब्लैक है वो, और यहाँ पे हल्का सा और लाइट। ये आपको प्रॉपर ब्लैक करना तो प्रॉपर ब्लैक भी कर सकते हो आप। फिर ऑल सेलेक्ट करना है, जो उसकी आउटलाइन है यहाँ से आप राइट क्लिक करके रिमूव कर देंगे। फिर हम लेंगे शेप टूल, तो जो उसके अलाइनमेंट है उसको हम ठीक कर लेंगे। जब डबल क्लिक करोगे डॉट पे तो वहाँ से जो डॉट होगा वहाँ से वो डिलीट हो जाएगा। तो ऐसे मुझे कलर चेंज करना है तो मैं दोबारा लिया ग्रेडियंट और यहाँ से इसका जो कलर है वो मैंने चेंज कर दिया हल्का सा। फिर सेलेक्ट करेंगे इसको और यहाँ से ग्रुप कर देंगे, या कंट्रोल जी से भी आप ग्रुप कर सकते हो, या अनलॉक करना है तो वहाँ से आप अनलॉक कर सकते हो। फिर हम लेंगे शेप टूल, यहाँ पे हम सिंगल क्लिक करना है गाइस हमें, और यहाँ पे कन्वर्ट टू कर्व कर देना है। इसको हल्का सा अंदर लेके जाएंगे, यहाँ भी सिंगल क्लिक करेंगे, फिर सेम करेंगे कन्वर्ट टू कर्व, इसको भी हल्का सा अंदर लेके जाएंगे। इस पर भी सेम करना है हमें, सिंगल क्लिक किया, इसको हल्का सा हमने यहाँ पे राउंड कर दिया। तो गाइस मैंने पहले से कुछ टेक्स्ट में डिज़ाइन कर रखे हैं, तो इस टेक्स्ट को उठा के ऊपर ले आऊँगा। गाइस अगर आपको ये डिज़ाइन चाहिए होगा टेक्स्ट का तो ये टेक्स्ट मैं आपको शेयर भी कर दूंगा लिंक, तो आप वहाँ से भी इस टेक्स्ट को ले सकते हो आप। इसको हम ग्रुप कर लेंगे, बिल्कुल इसके एज पे हमें टच करना है ये। इसको हल्का छोटा कर लेंगे हम। और इसका कलर चेंज करना हो तो यहाँ से जाके इसको अनलॉक करके इसका जो कलर है वो आप चेंज कर सकते हो। फिर सिलेक्ट करना है इसे और यहाँ रह के हम ग्रुप कर देंगे इसको, या कंट्रोल जी से भी इसको आप ग्रुप कर सकते हो। फिर ऑल सेलेक्ट, इसको भी ग्रुप कर लेंगे और पी दबा देंगे जिससे ये सेंटर हो जाएगा। फिर रेक्टेंगल लेना है, इस पर डबल क्लिक करोगे तो एक बॉक्स बन जाएगा।
इसको अनग्रुप कर लेंगे पहले हम। हमें डालना है शैडो, तो हम इसको यहाँ एडिट पे गए, यहाँ पे control C and control V copy and paste कर लेंगे। इसको हल्का सा छोटा कर लेंगे हम, इसे प्रॉपर ब्लैक दे देंगे। गाइज ये तरीका गलत होता है। कई बार हम क्या करते हैं कि हम इसी को वेक्टर को हम सीधा शैडो में यूज़ कर लेते हैं, पर आपको दिख-, करके दिखा रहा हूँ कि इससे क्या प्रॉपर हमारा शेप नहीं बनता। यहाँ से मैं टर्पे-, वो टर्पेंसी टूल लिया, देखिए प्रॉपर नहीं हो पाएगा। देखिए इसमें ब्लैक दिख रहा है, जो ऊपर का सर्कल है वो बिल्कुल डार्कनेस दिख रहा है ब्लैक, तो ये प्रॉपर जो शैडो है वो नहीं डलेगा। इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, पहले हम कंट्रोल जेड कर लेते हैं। हमें जाना है यहाँ पे बिटमैप पे, यहाँ कन्वर्ट टू बिटमैप कर देना है। तो अब यहाँ से हम लेंगे ट्रांसपेरेंसी टूल, जिसका जो शेप होगा शैडो होगा वो प्रॉपर होगा और सब में प्रॉपर फील होगा। तो हमें यही करना चाहिए शैडो के लिए। फिर इसको हम बिटमैप में कन्वर्ट कर लें। देखिएगा जब बिल्कुल ये प्रॉपर जो है शैडो वो प्रॉपर यूज हो रहा है, तो हम इसी का यूज करें। फिर डबल क्लिक करना है, इसको हल्का सा हम यहाँ पे बाहर की ओर खींच लेंगे। तो गाइस देखिए हमारा शैडो ये बन चुका है। इसको हल्का सा अंदर ले जाएंगे और इसको हल्का सा बाहर। तो गाइस देखिए इसका लग रहा है कि शैडो बन चुका है ये। फिर यहाँ सेलेक्ट करके इसको ग्रुप कर लेंगे और पी दबा देंगे कीबोर्ड से, जिससे सेंटर हो जाएगा। फिर इसको हम अनग्रुप कर लिए, जिसके अलाइनमेंट है तो इसको ठीक कर लेते हैं हम। क्रॉस पर जाकर इसको आप अनग्रुप कर सकते हो। फिर डबल क्लिक करोगे तो वहाँ से जो डॉट होगा वहाँ से वो डिलीट हो जाएगा। फिर सिलेक्ट किया और यहाँ पे हमने ग्रुप कर दिया। तो गाइस देखिए इतना बन के रेडी हो चुका है। अगर आपको इसके जो बैकग्राउंड में अगर कलर फिल करना हो तो वो भी आप कलर फिल कर सकते हो। कलर चेंज करना हो तो यहाँ पे जाकर आप कलर चेंज कर सकते हो, जो भी आपको रखना हो। तो मैंने वाइट ही रखा है तो वाइट ही रखूँगा मैं। तो गाइस देखिए हमारा बन के रेडी हो चुका है। तो गाइस अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें।